इस वीडियो में बात करेंगे तीसरे नंबर की विधानसभा सीट की, जिसे करिश्माई सीट भी कहा जाता है। इस सीट का अभी तक का इतिहास है कि जिस किसी पार्टी का विधायक इस सीट से जीता, सरकार उसी पार्टी की बनी। यह है गंगोत्री विधानसभा सीट। विजयपाल सिंह सजवान 2002 में कांग्रेस से विधायक रहे। यहाँ से भारतीय जनता पार्टी के बुद्धि सिंह पंवार तीसरे नंबर पर थे और दूसरे नंबर पर थे कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया से कमला राम नौटियाल। वहीं गोपाल सिंह रावत, जो कि भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर गंगोत्री सीट से 2007 में विधायक चुने गए। कांग्रेस के विजयपाल सिंह सजवान दूसरे स्थान पर रहे 2007 में। आसपास कोई तीसरा प्रतिद्वंदी इन दोनों के दिखाई नहीं दिया। 2012 में विजयपाल ने गोपाल सिंह से कुर्सी वापस छीन ली। इन चुनावों में भी गंगोत्री सीट पर कोई तीसरा दमदार प्रत्याशी नहीं दिखा। यहां मुकाबला विजयपाल सिंह सजवान और गोपाल सिंह रावत के बीच में ही रहा, जबकि दोनों छात्र जीवन के समय घनिष्ठ मित्र थे। 2017 में फिर गोपाल सिंह रावत ने बतौर विधायक वापसी की। विजयपाल को उन्होंने साढ़े नौ हजार से अधिक वोटों से शिकस्त दी। 22 अप्रैल 2021 को कैंसर से जूझते हुए गोपाल सिंह रावत स्वर्ग सिधार गए। राजनीतिक इतिहास को मद्देनजर रखते हुए विजयपाल सजवान अब इस सीट पर अकेले कद्दावर नेता हैं। भाजपा को भी उनसे टक्कर लेने की स्थिति में ऐसा कोई व्यक्तित्व नजर नहीं आता इस सीट पर जिसे टिकट थमाकर 2022 में विजयपाल सजवान से लड़ने भेजा जाए। अब स्वर्गीय गोपाल सिंह रावत की धर्मपत्नी शांति रावत, जो कि सरकारी विद्यालय में बतौर शिक्षिका कार्यरत थी, उन्हें इस्तीफा दिलवाकर शायद भाजपा चुनाव मैदान में उतारने की तैयारी में है। सहानुभूति लहर के सामने हिंदुस्तान की राजनीति में अच्छे अच्छे सूरमा नहीं टिक पाए, ये सभी जानते हैं। एक और मजेदार सीक्वेंस पर गौर कीजिए। खबर है कि आजकल विजयपाल सजवान न तो राजनीतिक कार्यक्रमों में दिखाई दे रहे हैं कहीं, न ही कांग्रेस के आगामी चुनाव के मद्देनजर आए दिन होने वाले प्रदर्शनों में ही वो नजर आ रहे हैं, न ही उनका हिस्सा बन रहे हैं। ऊपर से दल बदल का जलवा आप देख ही रहे हैं उत्तराखंड में, तो हो सकता है सजवान अपने कार्यालय से राहुल जी का फोटो हटाकर मोदी जी का लगा दें। अब राजनीति आखिरकार नीति तो राज की ही है, बाकी दांव तो सब अपने अपने चलेंगे ही। उत्तराखंड में सभी सीटों पर चुनाव लड़ने का दावा करने वाले केजरीवाल यहाँ किस पर दांव लगाते हैं, हमारी नज़र बनी रहेगी, देखते रहिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।